सरकार के निर्देश अनुसार डाक विभाग ने अलवर्ड में नए 14 आधार केंद खोले हैं जिसमें अब लोगों को परिशान नहीं होना पड़ेगा सीनिर सुप्रिडेंट पोस्ट आफिस जबार खान ने बताया कि केंदर में राजे सरकार के निर्देश अनुसार सरकार के द्वरा विभिन योजनाओं में आने वाले लाभार्तियों के आधार कार अपडेट करने में काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा था बुजर्ग बच्चे महिलाएं सुभह से लेकर शाम तक लाइन में लगे रहते थे लाइन में लगने के बाद भी उनका नमबर नहीं आता था इसी समस्या से निजात पाने के लिए डाक विभागने अलवर में पिछले महिने में 14 नए आधार केंटर खोले हैं जहां पर आधार अपडेट वे केवाईसी करा सकते हैं पूर्वे में मोती डुंगरी और अट्टा मंदिर आधार सेंटर पर काफी भीड हो जाती थी इसलिए यहां पर आधार की एक-एक एक्स्ट्रा मशीन रखवाई गई है अलग-अलग सेंटर ओपर बढ़ोतरी की है पहले 4 गंटे काम होता था अब 7 गंटे कर दिया गया है जिससे जनता को सुविधा अनुसार काम हो सके जनता की सुविधा के लिए पिछले महिने से 14 नए अधार सेंटर को चालू किया है और सहर में कुछ हमारे जो अधार सेंटर थे जहां पर बहुत जादा भीड होने लगी थी जिससे यहां मोती ढूंगरी है और हमरा हालवर हैड ओफिस है अट्टा मंदिर के पास तो यहां पर हमने किया है कि दो मशीन एक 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 एक्स्ट्र मशीन लगा के दो मशीन करवा दिया है जिससे किया कि लोग आएं तो कोई वापिस ना जाए सब को सुविधा मिले और सब अपना अधार अपडेट करवा के जाएं किसी को जनता को किसी को परिशानी ना हो इस वज़े से हमने कुछ और सेंटर प से हमेरे से कि अगर से हर की बात कर आंता मंदिर अलवर हाइड ओफिस है आसिंग बोर्ड को लुड़ को लोनी है अलवर रेल्वे स्टेशन है तो यहां और मैं ए एरिया है यहां पर हमने सहर में अधार हमरे चालू हूँ है और इसके लाए उस अच्छिवार ले जो कोस्ट तो फिसे वहां भी अधार के कार ने किया जा रहा है